दाक बोट एक रोमांचक और मनोवेग्यानिक हॉरर फिल्म है, जो एक अकेले मचुआरे की खौफनाक यात्रा पराधारित है। कहानी माल्टा के तट के पास समुद्र की प्रिष्ठ भूमी में घटित होती है, जहां एक मचुआरा अपनी छोटी नाव लेकर समुद्र में निकलता है। फिल्म की शुरुआत शांत और प्रकृतिक द्रिष्यों से होती है, जिसमें मचुआरा पानी की गुफाओं से गुजरते हुए नौकायन कर रहा होता है। शुरुआत में सब कुछ सामान्य और सुन्दर प्रतीत होता है, लेकिन जल्द ही समुद्र का वातावरण नाटकिय रूप से बदलने लगता है। घणा कोहरा अचानक से चारों वर छा जाता है। जैसे ही वह नाव को मोडता है, अचानक उसकी नाव किसी अज्यात चीज़ से टकरा जाती हैं, जिससे उसकी नाव जोर से हिल जाती है। ये घटना उसे अस्थिर कर देती है और लगभग नाव से गिरने की स्थिती में आ जाता है। इस घटना के बाद मचुवारे की सतरकता बढ़ जाती है और वह पूरी स्थिती को और ध्यान से देखने की कोशिश करता है। जल्द ही मच्छुआरे को दूर समुद्र में एक परित्यक्त और बड़ी नाव दिखाई देती है, जो धीरे धीरे बह रही होती है। मच्छुआरा नाव के पास जाता है और उसका नाम पढ़ता है एउलस से पहले वह अपनी छोटी नाव को रसी से बड़ी नाव से बांध लेता है ताकि वह कहीं बहकर न चली जाएं। एउलस पर चढ़ने के बाद मच्छुआरा उसे पूरी तरह से खाली पाता है। हालांकि जहाज में सभी आवश्यक चीजें जैसे भोजन, पानी और एक रेडियो मौजूद होते हैं जो संकेत देते हैं कि हाल ही में यहां कोई व्यक्ति रहा होगा। जब मच्छुआरा डेक पर वापस आता है तो वो यह देखकर स्तब्ध रह जाता है कि उसकी छोटी नाव जिसे उसने बड़ी नाव से बांध रखा था गायब हो चुकी है। घना कोहरा उसे आसपास कुछ भी देखने नहीं देता। जब कोहरा थोड़ा छणता है तो भी उसकी नाव कहीं दिखाई नहीं देती। अब मच्छुआरा एवलस के इंजन को चालू करने का प्रयास करता है ताकि वह जहाज को तटकी और मोड सके। लेकिन इंजन भी काम नहीं कर रहा होता। मच्छुआरा इंजन को ठीक करने के लिए डेक के नीचे जाता है और कुछ उपकरणों की मदद से इंजन की मरम्मत करने की कोशिश करता है। कई असफल प्रयासों के बाद अंततह वह इंजन को चालू करने में सफल हो जाता है जिससे उसे थोड़ी राहत मिलती है। उसे लगता है कि अब वह जहाज को सही दिशा में मोड सकेगा लेकिन रेडियो पर फिर से कोई प्रतिक्रिया न मिलने से उसकी निराशा बढ़ जाती है। समुद्र की ओर निराश होकर देखते हुए मचुवारा पेशाब करने के लिए जहाज के बाथरूम में जाता है। जैसे ही वह पेशाब करने लगता है, दर्वाजा अपने आप बंध हो जाता है। मचहुारा इसे हवा का असर मानता है और ज्यादा परवाह नहीं करता, लेकिन जब वह counterparty बाहर निकलने की कोशिश करता है, तो दर्वाजा पूरी तरह से बंद हो चुका होता है, वह दर्वाजा खोलने की हर संभव कोशिश करता है, लेकिन सफल नहीं होता, यह अजीब स्थ इस स्थिती उसे घबराहट में डाल देती है। बाहर कोई आवाज सुनाई देती है। जिससे उसे पता चलता है कि एक बड़ा मालवाहक जहाज उसकी और तेजी से आ रहा है। तकरा जाएगा और उसकी जान खत्रे में पढ़ जाएगी। उसकी घबराहट चरम पर पहुंच जाती है। और वह हर संभव प्रयास करता है कि कि किसी तरह से खुद को इस बातरूम से बाहर निकाल सके। इस बिंदु पर दाकरद बोड एक मानसिक और शारिरिक संघर्ष में बदल जाती है। मचुआरे के सामने अब न केवल एक परित्यक्त रहस्यमय जहाज का डर है बलकि वह एक दूसरे बड़े खत्रे का भी सामना कर रहा है। यह फिल्म उस संघर्ष की कहानी है जहां मचुआरा खुद को बचाने के लिए हर संभव प्रयास करता है। लेकिन ह चंतिम क्षणों में मचुआरे का संघर्ष और डर अपने चरम पर पहुँच जाता है जब उसे एहसास होता है कि वह इस रहस्यमय जहाज से भाग नहीं सकता। दबोट एक धीमी गती से आगे बढ़ने वाली लेकिन गहराई से भयाव कहानी है जो दर्शकों को मचुआरे के सामने अकेला और असाहाई महसूस करता है।